Hello and welcome everyone to Magnet Brains. My name is Sanidhya और मैं हूं आपका business faculty for class 12। तो हमने इससे प्रीवियस वाले वीडियोस में देखा था कि प्लानिंग पार्ट हमने चालू किया, जो कि प्लानिंग काफी ही इंटरेस्टिंग पार्ट है और इनिशियली सबसे पहला होता है किसी फंक्शन किसका, मैनेजमेंट का। तो हमने सारी बातें समझी कि प्लानिंग क्यों करी जाती है, उसके फीचर्स क्या हैं, और अब आ जाता है काफी इंपॉर्टेंट पार्ट जिसे कहा जाता है इंपॉर्टेंस। इंपॉर्टेंट पार्ट क्या है? वही तो है importance of planning, कि हमें जरूरत क्यों है प्लानिंग की, ना हो तो क्या दिक्कत है भाई, ऐसी क्या पड़ी है हमें कि प्लानिंग करें ही करें। भैया जिगरा लेके चलते हैं शेर का, चल के कर लेंगे बिना प्लानिंग करे कुछ भी। लेकिन द प्रॉब्लम इज कि भैया जितना डायनेमिक और जितना अनसर्टेन मार्केट और हमारे बिजनेस का एनवायरनमेंट है ना, उतना अनएक्सपेक्टेड, अनएक्सपेक्टेड चीजों के बीच में बिना प्लान्ड कोई भी काम एकदम फेल ही होता है। प्लान्ड प्रोसेस ना काफी बेहतर रिजल्ट्स देती है। ये throughout the years and throughout the history तक में देखा गया है। कोई भी जंग लड़ने गया हो कोई भी किंग, तो उसमें भी आपको प्लानिंग जरूरी पड़ती थी कि भैया पहले हम यहाँ जाएंगे, यहाँ से आक्रमण करेंगे और ऐसे वॉर को जीतेंगे। आप कोई भी वॉर देख लीजिए, आप कोई भी बिजनेस ले लीजिए, आप कुछ भी ले लीजिए, जिसने अच्छे से प्रॉपर प्लान आउट किया है अपनी चीजों को, उन्होंने बेहतर रिजल्ट्स ही लिए हैं। उसमें बेटा रिस्क की जो चांसेस होती है ना वो थोड़ी कम हो जाती है, मतलब डैमेज थोड़ा चांसेस होते हैं कि कम हो, मतलब उसके रिड्यूस, रिड्यूस हो जाते हैं डैमेजेस के चांसेस, है ना। आइएगा देखते हैं बेटा importance of planning के बारे में कि importance of planning क्या है। importance of planning के अंदर बेटा ये सारे पॉइंट्स आते हैं। importance of planning के अंदर सबसे पहला पॉइंट है अपने पास प्रोवाइड डायरेक्शन। डायरेक्शन प्रोवाइड कराता है। रिड्यूसेस द रिस्क और अनसर्टेनिटी, जो कि मैंने आपको बात बोली कि काम क्या करता है, रिस्क को कम कर देता है, अनसर्टेनिटीज को कम कर देता है। कैसे कम कर देता है? ऑलरेडी प्लान कर लिया ना, ऑलरेडी देख लिया कि ऐसा कोई नुकसान हुआ तो ऐसा ऐसा कर लेंगे भाई साहब। तो मतलब समझ आया, रिस्क और अनसर्टेनिटी होती है। Reduces overlapping and wasteful activities, की एक आदमी जो काम कर रहा है वैसा ही सेम आदमी काम कर रहा है, तो दो का, दो लोग एक एक काम क्यों कर रहे हो, अलग अलग काम करो ना यार, तो जल्दी हम लोग काम कर पाएंगे। कि एक इंसान अगर कोई काम कर रहा है तो दूसरा इंसान को दूसरा काम करना चाहिए, सेम सेम डबल कर काम क्यों करने का, समझ आया। तो प्लानिंग से हम डिसाइड कर सकते हैं। फिर आता है promotes innovative ideas. Innovative idea सोचना है ना, प्लानिंग क्या है, ब्रेनस्टॉर्मिंग वाला पार्ट है। ब्रेनस्टॉर्मिंग बताया था ना पिछली क्लास में, पिछले सेशन में आपको बताया था कि ब्रेनस्टॉर्मिंग बहुत जरूरी होती है। ब्रेनस्टॉर्मिंग मतलब आप उससे बेहतर आइडियाज लेके आते हो, वही बात यहाँ पे ली गई है, ठीक है। फिर आता है facilitates decision making power. Decision making power को हेल्प करता है कि डिसीजन लेना होगा तो किस ग्राउंड्स पे ले पाएंगे। पहले इसके बारे में पूरा समझ लो, फिर इसके बारे में पूरा समझ लो, फिर देख लो कंपेयर करके कौन सा डिसीजन बेटर होगा। जैसे गाड़ी खरीदने जाते तो भी प्लान आउट करते हैं ना कि भैया ये वाली गाड़ी में माइलेज इतना, फीचर इतने, पैसा इतना, इस गाड़ी में माइलेज इतना, फीचर इतने, पैसा इतना, आप कंपेयर कर लो कौन सा लेना, तो डिसीजन लेने में हेल्प करता है, ठीक है। फिर हेल्प्स इन कंट्रोलिंग, अब कंट्रोल करना हो तो कंट्रोल किस ग्राउंड पे करेंगे, हमें किसी ने कोई स्टेप तो बताया नहीं, किसी ने कोई ग्राउंड्स तो बताया नहीं, तो क्या बोला अपन ने, हेल्प्स इन कंट्रोलिंग, कंट्रोलिंग करने में भी हेल्प करता है हमारी, ठीक है। फिर आता है it focuses attention on objectives of the company. Company का जो गोल है, कंपनी का जो ऑब्जेक्टिव है, उस ऑब्जेक्टिव के ऊपर फोकस करके बनाई जाती है प्लान्स। ऐसा ना हो कि ऑब्जेक्टिव है हमारा गोवा जाना, गोवा जाना ऑब्जेक्टिव और दिल्ली पहुंच गए, दिल्ली पहुंच गए, क्यों? ऐसा थोड़ी होता है। अरे जो गोल होगा उधर ही करेंगे ना, उसी के ग्राउंड पे तो जाएंगे, उसी के बेसिस पे तो प्लान आउट करेंगे। तो वो चीज अपन ने समझी। Improves efficiency and effectiveness. Efficiency मतलब इफेक्टिवनेस मतलब समय पे काम करना और उसके साथ कम से कम वेस्टेज पे काम करना। ये चीजें हमने पहले भी काफी बार पढ़ चुकी हैं। चलिए तो आइएगा जरा मैं आपको इसके एक ब्रीफ डिस्कशन पे लेकर चलता हूं कि इन इंपॉर्टेंस को एक एक करके समझते हैं कि इसका ब्रीफ एक्सप्लेनेशन क्या है और एग्जाम्पल पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझते हैं कि रियल लाइफ में कैसे हम रिलेट कर पाएंगे इसको। Provides direction is the first point जिसको हम यहाँ पे ब्रीफली डिस्कस करने वाले हैं। तो बेटा प्रोवाइड्स डायरेक्शन मतलब क्या, unity of action and leads to achievement of goals. Unity of action मतलब क्या, सब व्यक्ति एक साथ मिलकर काम कर रहे हैं। जैसे कि आर्मी में सोल्जर्स क्या होता है बेटा, सोल्जर्स में पेट्रियोटिज्म तो होता ही है, लेकिन एक कहावत है जहां पे बताया गया है कि पेट्रियोटिज्म क्या होता है, जब बेटा गोली चलती है ना तो इंसान देश को भूल जाता है। ये हाँ, ये फैक्चुअल बात है। सर कैसी बातें कर रहे हो? हाँ होता है, ऐसा नहीं देश को भूल जाते हैं, लेकिन जब जान बचाने की बारी आती है ना तो एक बार हो सकता है कि इंसान देश को छोड़कर कि यार भैया मैं अपनी जान बचा लूं, मेरे बीवी बच्चे हैं यार, उनकी मैं देखभाल कर लूं, तो वो इंसान देश को एक बार छोड़कर फिर भी ऐसा सोच लेगा, मतलब दिमाग में आ जाएगा, साइकोलॉजी होती है बेटा, साइकोलॉजी पढ़ी जाती है कि वो एक बार फिर भी सोचेगा यार रहने दो भाई, मेरे को नहीं लड़ना, मैं अपने इधर रख के जा रहा हूं। लेकिन जो आपके सोल्जर्स होते हैं उनमें एक चीज बहुत बेहतरीन सिखाई जाती है, ब्रदरहुड। जब मान लीजिए कभी किसी का भी कोई भाई हो, आपने देखा है लड़कों का तो भाईचारा प्यार ऐसा होता है कि आप मेरे दोस्त को कुछ बोल दो पूरे दुनिया से लड़ बैठेंगे, या मेरे छोटे भाई को अगर किसी ने मार दिया तो ऐसे कैसे मार दिया है। तो अगर आप अपने भाई के साथ ऐसा कुछ होता हुआ नहीं देख सकते, तभी आपके सोल्जर्स जो हैं उनमें ब्रदरहुड सिखाया जाता है कि आपस में एक दूसरे से इतना प्यार और इतना बॉन्ड होता है कि अगर वो मतलब उसको गोलियां लगी हों और वो कितना भी मरने की हालत पे हो तो भी बीच वॉर में सीने पे गोली खाकर भी आप वो उठाएगा बंदा और उसको लेकर आएगा। इसलिए कहावत है कि never leave a man behind.
आप सोल्जर्स जो होते हैं ना, वो कभी भी अपने साथियों को, अपने भाइयों को कभी भी पीछे छोड़कर नहीं आते, वो उनको साथ ही लेकर आएंगे। ये उनके उनके बिलीफ्स में, उनके एथिक्स में है। ये भाईचारा होता है उनके अंदर, और देश प्रेम तो होता ही है, मना नहीं कर रहा, लेकिन भाईचारे से काफी सारी बात आती है। तो सारे के सारे लोग एक ही डायरेक्शन में काम करते हैं। आप देखो ना, आपने देखा है कभी आर्मी में कि एक आदमी बोल रहा है मैं नहीं लड़ूंगा, एक बोल रहा है नहीं मैं तो लड़ूंगा और तू कैसे नहीं लड़ेगा, ऐसे आपस में फाइट्स होती क्या नहीं? सब एक ही डायरेक्शन में काम कर रहे हैं, that they want to protect our nation and they want to protect us as people and salute salute to those people जो कि जवान हमारे यहाँ पे बॉर्डर्स पे खड़े हुए हैं। ठीक है बेटा, ये क्या हुआ हमारा, एक प्रोवाइड करना, डायरेक्शन प्रोवाइड करना, एक राह दिखाना। प्लानिंग क्या होता है बेटा? प्लानिंग एक रूट की तरह होता है कि इस रूट से जाएंगे, इस रूट से जाएंगे और फिर अपनी डेस्टिनेशन पे पहुंच जाएंगे। तो ये एक ऐसी राह दिखाता है, डायरेक्शन देता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट में लिखा है reduces the risk of uncertainty. अब बेटा हुआ क्या, अब आप देखिए ना, जब अगर मान लीजिए जैसे एयरटेल है, एयरटेल हो गया, एयरटेल छोड़ो, एक मान लीजिए कोई कंपनी है, कोई भी कंपनी मान लीजिए जैसे ओयो नाम की कंपनी है, ओयो है। अब ओयो ने क्या किया, जैसे ही उसने प्लान आउट किया कि भैया इसके साथ एक और कंपनी आ रही, कौन सी, सानी होटल्स, मैं जो है सानी होटल्स खोल रहा हूं, सानी होटल्स खोल रहा हूं। ये होटल्स में होता क्या बेटा, आपकी बड़ी सी बिल्डिंग है जिसमें दस फ्लोर तक, दस फ्लोर तक कोई कोई फ्लैट वो रूम ही नहीं है, दस फ्लोर तक कोई रूम ही नहीं है, दस फ्लोर तक कोई रूम ही नहीं है, इस दस फ्लोर तक नीचे से जमीन तक दस फ्लोर तक कोई रूम ही नहीं है। इसके अंदर है आपका मॉल, इसके अंदर आपके रेस्टोरेंट, इसके अंदर है आपके सिनेमा हॉल, इसके अंदर है आपकी वो सारी चीजें जो कि एक मॉल के अंदर होती हैं, शॉपिंग कॉम्प्लेक्सेस हैं, और इसके ऊपर हमारे रूम्स हैं, इसके ऊपर हमारे रूम्स हैं, खूब सारे, खूब सारे रूम्स हैं, खूब सारे रूम्स हैं। दसवीं फ्लोर के बाद ग्यारहवीं फ्लोर से, ऐसा क्यों सर, ऐसा क्या किया आपने होटल्स में आपने? <laughs> क्यों? क्योंकि सारे जो शीशे हैं वो बेटा कांच के हैं। <laughs> देखो अब होगा क्या, कांच के शीशे बना रखे हैं। अब ओयो को लगा भैया ये तो खतरनाक सा आइडिया है। अब मैंने क्या किया, मैंने कहा भैया इतना नहीं है, हमारा जो बाथ टब है ना, पता है कहाँ पे, बिस्तर के जस्ट बगल में, कंबल यहां से हटाई और सीधा जंप मार के कहाँ पे, अपना जंप मार के बाथ टब के अंदर वहां पे बैठे हुए। फिर उसके बाद अच्छा मेरे को फीफा खेलना बड़ा पसंद है, तो अपन ने क्या किया, अपन गए, अपन ने बाथरूम के अंदर एक स्क्रीन लगा दी, पचपन इंच का प्लाज्मा टीवी, और उसके अंदर ऐसे बैठ के अपन फीफा खेल रहे हैं। ठीक है, तो बेसिकली समझे क्या बेटा, यहां पे मैंने ऐसे कंसेप्ट लाए, किचन में सोफा रख दिया कि बनाते बनाते खाना अगर थक गए तो बैठ जाओ, आराम से चिल करो। ठीक है, और स्विमिंग पूल कहां दिया बेटा, बैल्कनी में दे दिया। तो मतलब ओयो की तो हालत ही खराब हो गई भाई साहब, हालत ही खराब हो गई इसकी ओयो की। क्यों? क्योंकि इतना फैबुलस आइडिया है बेटा, इतना फैबुलस आइडिया। तो इनने क्या किया, इन्होंने डिसाइड किया कि हम इसको आगे ही नहीं बढ़ने देंगे। लेकिन मैंने क्या सोचा था, मैंने पहले डिसाइड कर लिया था कि ओयो मुझे आगे बढ़ने नहीं देगा। तो मैंने क्या सोचा, मैं अपने रेट्स वगैरह बहुत गिरा देता हूँ, रेट्स वगैरह बहुत गिरा देता हूँ। क्यों? क्योंकि ओयो जब देखेगा तो ओयो भी अपने रेट्स गिरा देगा। मैं एक काम करता हूँ, मैं अपने रेट्स इतने गिरा देता हूँ और पहली नाइट सब लोगों को फ्री दे देता हूँ, पहली नाइट सबको फ्री देता हूँ, जो भी आएगा उसको पहली नाइट फ्री। ठीक है बेटा। अब मैंने क्या किया, ये जो अपना रिस्क था और अनसर्टेनिटी थी, जो मुझे मालूम है कि ये मेरे रिस्पॉन्ड में कुछ ना कुछ तो रिएक्ट करेगा, एक काम करता हूं, मैं ऐसी प्लानिंग कर लेता हूं कि जब ये रिएक्ट करेगा तो मैं जो है कुछ इस तरह से रिएक्ट करूंगा जहां पे मेरा रिस्क कम हो जाए। अब भैया फ्री की चीज किसको नहीं पसंद, फ्री की चीज किसको नहीं पसंद बेटा? सारे के सारे होटल रूम, सारा मॉल, सब कुछ भर गया, सब कुछ भर गया। तो हमारा रिस्क जो है वो कम हो गया काफी। अनसर्टेनिटीज कैसी होंगी बेटा, काफी कम हो गई। समझ आया? तो ये आप प्री प्लान कर लेते हो ना अगर कोई रिस्क को, तो आपका रिस्क का जो कैपेसिटी होता है डैमेज का, वो काफी कम हो जाता है, वो काफी कम हो जाता है। ठीक है, अब जरा देखिएगा next part, reduces overlapping and wasteful activities. Second third point हमारा बोलता है रिड्यूसेस ओवरलैपिंग। ओवरलैपिंग मतलब एक के ऊपर एक। अब हमारे यहां पे भंडारा होने वाला था और भंडारा होने वाला था भैया। अब भंडारे में बहुत लोग आने वाले थे। कितने लोग आने वाले थे बेटा? दस हजार लोग आने वाले थे। कितने लोग आने वाले थे भंडारे में? दस हजार लोग आने वाले थे। भंडारा, भंडारे में हमारे दस हजार लोग आने वाले थे। दस हजार रुपए नहीं, दस हजार लोग, दस हजार लोग, दस हजार लोग आने वाले थे भंडारे में। ठीक है, अब दस हजार लोग आने वाले तो भैया खाना वगैरह भी तो बनाना पड़ेगा ना, खाना वगैरह भी तो बनाना पड़ेगा। तो अपन ने क्या किया, भंडारे में दस हजार लोग आए, लोग पर्सन्स, टेन थाउजेंड पर्सन्स है ना, ये भंडारे में आ रहे थे। अब क्या हुआ, मैं और मेरे साथ एक और दोस्त है मेरा बल्लू, मैं और बल्लू, सानी और बल्लू। अब बल्लू और मैंने क्या डिसाइड किया, हमने डिसाइड कुछ नहीं किया। ये बोलता है कि मैं, बोला ही नहीं इसने कुछ, ये सीधा बनाने लग गया, ये पूड़ी बनाने लग गया, पूरी पूड़ियां बनाने लग गया। ये क्या बनाने लग गया बेटा, पूरियां बनाने लग गया, पूरियां, पूरियां बनाने लग गया। और मैंने क्या किया, मैंने भी किसी से पूछा नहीं, मैंने भी पूरी बनानी चालू कर दी। ले भाई मैं भी पूरी, ये पूरी और रोटी बना रहा है, मैं भी पूरी और रोटी बना रहा हूं, ले मैं क्यों पीछे हटूं, मैं भी रोटी बनाऊंगा, ले पूरी और रोटी बना रहे हैं हम दोनों मिलके, हम दोनों मिलके पूरी और रोटी बना रहे हैं। लेकिन वो अलग काम कर रहा था, मैं अलग अलग किचन में काम कर रहा था, क्योंकि इतना सारा खाना बनाना है इतने सारे लोगों के लिए। तो बेटा वो भी पूरी और रोटी बना रहा था और मैं भी पूरी और रोटी बना रहा था। और एट दी एंड मतलब हमारी टीम थी जो मिलके दस हजार लोगों के लिए काम कर रही थी, उनके लिए खाना बनाना था, तो मेरी टीम ने भी पूड़ियां बना दी और इसकी टीम ने भी पूड़ियां बना दी। हमने डिसाइड ही नहीं किया कि एक इंसान पूड़ी रोटी बनाएगा और एक इंसान सब्जी बनाएगा। अब सारे दस हजार लोग आकर बैठ गए और बैठ के खाना कहाँ है, खाना तो लाए ही ना, हमको तो भूख लग रही। और यहां पे हम हम सब पूरी देख रहे हैं एक दूसरे की, सब्जी तो बनाई नहीं किसी ने, क्या करें हम? तो ये क्या हुआ, डबल काम हो गया, ओवरलैपिंग हो गई, और आपकी एक्टिविटीज कैसी हो गई, वेस्टफुल। अब बेटा लोग रोटी सी, सीधा रोटी थोड़ी खाएंगे, सिर्फ पूड़ी थोड़ी खाएंगे भैया, भंडारे में आपको सब्जियां भी तो चलेगी ना, सब्जियां भी तो चाहिए रोटी सब्जी खाने के लिए, सब्जी नहीं होगी तो रोटी कच्ची खानी पड़ेगी, और कौन खाएगा फिर कच्ची रोटी, कौन खाएगा? समझ आया? तो क्या समझा बेटा, ओवरलैपिंग मतलब दोनों ने सेम काम कर दिया। अगर ये प्लान कर लेते पहले कि भैया तू सब्जी बना ले मैं रोटियां बना लेता हूं, तो भैया आसान हो जाता ना काम, ओवरलैपिंग नहीं होती। तो पहले अगर आप कम्युनिकेट कर लें और प्लान आउट कर लें, टास्क को डिवाइड कर दें, तो ओवरलैपिंग या वेस्ट नहीं होगा कोई भी चीज, ठीक है। फिर आता है अपने पास fourth point, promotes innovative ideas, जो कि मैंने आपको बताया। अब क्या होता है, जैसे ब्रेनस्टॉर्मिंग वाला पार्ट जो मैंने आपको बताया था ना, ब्रेनस्टॉर्मिंग क्या बोलता है बेटा, ब्रेनस्टॉर्मिंग का मतलब होता है कि जैसे कि मैं फिर से समझा देता हूं आपको, ब्रेनस्टॉर्मिंग इज बेसिकली जहां पे ब्रेन स्टॉर्मिंग, ब्रेनस्टॉर्मिंग का मतलब है बेटा कि एक दो तीन चार पांच ऐसे करते करते आपने बहुत सारे आइडियाज लिखे कि बिजनेस कौन सा चालू करना है, है ना। पर बेटा जब ये आपके बहुत सारे आइडियाज कंप्लीट हो जाते हैं ना, कि तब तक जब तक आप सोच ना पाओ, तो यूजुअली वो जो इक्कीसवां आइडिया होता है ना, वो सबसे आउटस्टैंडिंग आइडिया होता है। क्यों? क्योंकि जितने भी ऑर्डिनरी आइडिया थे जो कि एक आम आदमी समझ सकता है या सबसे पहले सोच सकता है कि बिजनेस किसका चालू करें, लो फूड का डाल लेते हैं, फूड डाल लेते हैं, है ना। एक बोल देता है क्लोथ्स का करना है मुझे, एक बोल रहा है मुझे फैशन से रिलेटेड का करना है, ठीक है। एक बोल रहा है मुझे भैया रेस्टोरेंट, रेस्टोरेंट चलो फूड हो गया। एक बोल रहा है मुझे भैया ग्रोसरीज का सामान बनाना है, एफएमसीजी होता है ना, fast moving consumer good, FMCG मतलब आपके किराने का सामान, एफएमसीजी मतलब किराने का सामान। एक बोल रहा है मैं कॉस्मेटिक में करूंगा, है ना, कॉस्मेटिक में करूंगा। तो ऐसे करते करते बीस नाम आ गए और इक्कीसवें नाम में आपको सोचना पड़ेगा, अरे यार और क्या बचा है यार, और क्या बचा है, और क्या कर सकते हैं। फिर अचानक से एक आएगा, भैया एक काम करता हूं, मैं माइलस्टोन का बिजनेस करता हूं, माइलस्टोन। अब sir what is a milestone? बेटा आपने देखा होगा जब आप रोड पे जाते हैं, हाईवे पे जाते हैं, तो एक ऐसा एक माइलस्टोन होता है और उस पर लिखा होता है ऐसे पीले कलर का ऐसा होता है, पीले कलर का सा ऐसा होता है जिस पर लिखा होता है, पीले कलर और सफेद कलर का होता है, काले रंग से लिखा होता है, जैसे कि भोपाल, उस पर लिखा होता है जैसे कि भोपाल सौ किलोमीटर, सौ किलोमीटर, देखा है, इसे माइलस्टोन कहते हैं। और हमने डिसाइड क्या किया इक्कीसवें पॉइंट पे कि इसका धंधा करते हैं। अब बेटा ये देखो ना कितना यूनिक सा बिजनेस है, हर कोई माइलस्टोन का धंधा करता नहीं है, है ना, और हम कर रहे हैं। तो बेटा ये ब्रेनस्टॉर्मिंग वाला पार्ट है, इनोवेटिव आइडियाज, इनोवेटिव आइडियाज। एक और देखो, एक और एग्जांपल लो। अब क्या हुआ, आने वाली है बेटा अपनी ठंड, अपनी ठंड आगे मान लीजिए, और ठंड में क्या होता है, मैं अपनी सबसे बड़ी कॉमन दिक्कत बताता हूं, है ना। सबसे बड़ी कॉमन दिक्कत क्या होती है कि भैया जो टॉयलेट सीट होती है ना, ये टॉयलेट सीट होती है ना, इस टॉयलेट सीट के अंदर बेटा मेरी ड्राइंग अच्छी है तो टेंशन मत लेना थोड़ी ना, ऐसा डरना वरना नहीं, और तारीफ वारीफ कर देना है ना, तारीफ वारीफ कर देना, ठीक है, कोई मैं दिक्कत ऐसी कोई नहीं है। मेरे को अच्छा लगता है जब आप लोग ऐसे बोलते हैं कि सर क्या ड्राइंग बना, क्या मजा आ गया, वाह वाह, तो ठीक है, ऐसे मतलब आप लोग वो कर देना, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, आराम से, है ना, बस गाली वाली नहीं देने का, है ना, <laughs> ठीक है। सुनो जरा, तो बेटा अपनी टॉयलेट सीट बनाई। अब टॉयलेट सीट में ना जब ये वाला जो पार्ट है, अब क्या होता है बेटा, ठंड में ना इंसान ऐसे देख रहा होता है इसको, बैठे कि ना बैठे, कि बैठे कि ना बैठे, ठंडी लग जाएगी भाई साहब, है ना। हम लोग क्या सोचते रहते हैं बेटा कि ठंड में बस देख रहे होते हैं, सुबह पाँच छह बजे उठ के स्कूल स्कूल जाना है, लेकिन बैठे कि ना बैठे, फिर फिर भैया बहुत हिम्मत करके इंसान फिर बैठता है और फिर उसे झंझनी सी आ जाती है पूरे शरीर में, इतना ठंडा लगता है, है ना, ठीक है। <laughs> अब देखना बेटा दूसरी चीज, इनोवेटिव आइडिया क्या है हमारा, कि हम क्या करते हैं, इसके अंदर बेटा वो हीटेड सीट लगा देते हैं, हीटेड सीट लगा देते हैं कि वो हीटर से ना ये सीट जो है गर्म हो जाएगी, और फिर जैसे ही आप बैठोगे आ, तो रिलैक्सिंग, वेरी रिलैक्सिंग, ठीक है। फिर बेटा यहाँ पे फ्लश वश का कॉन्सेप्ट होता है ना, इनने बोला रुको, हाथ गंदने की जरूरत नहीं गाइस, हाथ गंदा करने की कोई जरूरत नहीं है। यहाँ पे दिया आपको एक रिमोट, यहाँ पे दिया आपको एक रिमोट जिसपे एक डिस्प्ले लगा हुआ है, इधर लिखा है बटन, एक एक बटन है और बटन पे लिखा हुआ है F, F, F means for flush. आपने बटन दबाया वो फ्लश होने लग गया भाई, पूरा अपने आप, पूरा अपने आप फ्लश होने लग गया। ये जो लिड होता है बेटा, ये लिड, ये लिड होता है, ये अपने आप नीचे आ जाता है और अपने आप ऊपर आ जाता है, सिर्फ बटन से, सिर्फ बटन से। तो ये यहाँ पे ऐसे कई सारे बटन हैं जिनके अलग अलग काम है, है ना। अब इसी बटन दबाओगे तो ये पूरा नीचे आ जाएगा और फिर पूरा ऊपर हो जाएगा, है ना। और इस बटन से करोगे तो वो शावर आता है अपने आप, अपने आप काम खत्म, अपने आप सब साफ सफाई, आपको अपने हाथ गंदे करने की कोई जरूरत नहीं है। तो बेटा ये क्या है, इनोवेशन है, किसी ने तो सोचा होगा ना। और बेटा ये सीट आती है ऐसी, आती है बेटा, मार्केट में मिलती है ऐसी, तो याद रखना। तो ये क्या है, इनोवेटिव आइडियाज है। क्या है बेटा, इनोवेटिव आइडिया। बेटा अपने एग्जाम्पल तो बहुत ही अनशंट होते हैं, पर यही चीज है कि हर चीज एक, एक अच्छे तरीके से समझ आती है, इसलिए अपन मार्क्स कितने लेके आने वाले, ये याद रखना, इससे नीचे अपने को बात नहीं करनी। और वो इसलिए नहीं करते क्योंकि अपन इस तरह से और इतने डीप और हर एक पॉइंट में एक रिलेटेबल एग्जाम्पल से पढ़ते हैं। क्लियर है, समझ आया? चलेगा, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट बेटा हमारा बोलता है facilitates decision making power. Decision making power को फैसिलिटेट करता है। बेटा फैसिलिटेट का मतलब असिस्ट करना होता है, असिस्ट बोल सकते हो या आप बोल सकते हो एक तरह से हेल्प करना, हेल्प करना कि भैया डिसीजन मेकिंग पावर में हेल्प करता है। जैसे कि क्या, अब मान लीजिए एक, एक आपको फोन खरीदना था, सैमसंग है, सामने एक सैमसंग नाम का फोन है, सैमसंग का फोन है, सैमसंग का फोन है, और एक है आपके पास एप्पल का फोन, एप्पल, एप्पल का फोन है, ठीक है, एप्पल का फोन है ये वाला, है ना, एप्पल का फोन है, आधा खाया हुआ, ठीक है, आधा खाया हुआ अपना एप्पल का फोन है। ये देखो, आय हाय क्या ड्राइंग है, वाह क्या ड्राइंग, वाह, ठीक है। अब बेटा यहाँ पे जब हम डिसाइड करने जाते हैं तो अपन देखते हैं ना इसके स्पेसिफिकेशन क्या है, इसकी रैम कितनी है, इसकी रैम बताओ कितनी है रैम, है ना, इन दोनों की रैम कितनी है बताओ, ठीक है, इसमें फिर रोम कितनी है, मतलब इंटरनल स्टोरेज कितनी है बताओ, है ना, फिर इसका डिस्प्ले कैसा है ये बताओ, डिस्प्ले कैसा है ये बताओ, ठीक है, फिर एक बात बताओ इसके कॉस्ट कितना है, कितने का पड़ेगा ये बताओ दोनों, है ना। और ऐसी कई सारे सवाल पूछकर प्रोसेसर कितने का है, प्रोसेसर कितने का है, ठीक है, उसको बताओ। तो बेटा यहां पे समझ क्या आया, इन सारी चीजों का डिस्कशन करके फिर हम एक प्लानिंग कर सकते हैं कि ये खरीदना है कि ये खरीदना है। समझ आया? ये प्लानिंग प्रोसेस का पार्ट है कि आप ये पूरा डिसीजन ले सकते हो किसके बेसिस पे, प्लानिंग करके कि यार देखो महंगा तो ये हल्का सा पड़ रहा है लेकिन इसमें ऐसे ऐसे फीचर हैं, और ये थोड़ा सस्ता पड़ रहा है लेकिन इसमें ऐसे ऐसे फीचर है, चलो एक काम करते हैं एप्पल का फोन ले लेते हैं, ठीक है। तो ये प्लानिंग कैसे हो पाई, ये डिसीजन कैसे ले पाए, प्लानिंग के थ्रू। आपने दोनों चीज को प्लान किया और फिर जाके एक डिसीजन ले पाए। क्लियर है, समझ आया? तो प्लानिंग जो है वो हेल्प करती है डिसीजन मेकिंग पावर को, डिसीजन लेने में मदद करती है आपकी, ठीक है। फिर हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है, फिर हमारा नेक्स्ट पॉइंट आता है बेटा हेल्प्स इन कंट्रोलिंग। कंट्रोलिंग करने में हेल्प करता है। अब बेटा कंट्रोलिंग क्या होता है? कंट्रोल करना, जैसे बच्चों को कंट्रोल करते हैं ना, ओए ये मत छू, वो मत खा, ये मत कर, वो मत कर, ऐसे कंट्रोल करते हैं ना हम छोटे बच्चों को। वैसे कंट्रोलिंग का मतलब क्या होता है बेटा? कंट्रोलिंग का मतलब है planning provide standards against which the actual performance is measured and timely corrective actions then taken. Basically बोला जा रहा है कि हमने यहाँ पे एक प्लान किया है, एक प्लान है हमारा कि भैया सुबह पांच बजे उठूंगा, पांच बजे उठूंगा, ठीक है। जब रिजल्ट खराब आता है कई बार तो अपन ऐसे टाइम टेबल बना देना, पांच बजे उठूंगा और पांच बजे उठ के साढ़े पांच तक मैं अपना ब्रश वगैरह फ्रेशन अप होऊंगा, ब्रश वगैरह होके फ्रेश व्रेश होके मैं आऊंगा, ठीक है। फिर साढ़े पांच से जाऊंगा मैं जॉगिंग, जॉगिंग जाऊंगा कब तक बेटा? सात बजे तक, सात बजे तक जॉगिंग जाऊंगा, है ना। यहाँ जॉग करने जाऊंगा, जॉगिंग सात बजे तक, और सात बजे क्या करूंगा बेटा? ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट नहीं, ब्रेकफास्ट नहीं करूंगा, एक काम करो अब मैं करूंगा पढ़ाई, सीधा आते ही स्टडी, आते ही स्टडी, आते ही स्टडी नहीं, आके एक काम करो नहा लेते हो, है ना, बाथ बाथ नहा लिया सुबह सुबह, ठीक है। फिर साढ़े सात से, साढ़े सात से आप जो है पढ़ना चालू करोगे, स्टडी, स्टडी, है ना। और उसके बाद ऐसे भैया यहाँ तक आप ना साढ़े नौ बजे, साढ़े नौ बजे तक आप पढ़ोगे और उसके बाद इधर करोगे ब्रेकफास्ट, फिर उसके बाद आपका अलग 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 ऐसे आपका एक पूरा टाइम टेबल बनता है। ये आपने प्लान कर लिया। लेकिन जो एक्चुअल डे आता है, वेकअप, बूम, एक बज गए, एक बज गए, बूम। समझ क्या आया कि जो प्लान किया और जो हमने डे वन था, जो एक्चुअल डे आया, हम उसके अकॉर्डिंग चल ही नहीं पाए। मतलब ये चल कब पाएंगे? जब इसको हम बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देकर चलेंगे। इसको जब इंपॉर्टेंस देकर चलेंगे तभी इसको कर पाएंगे। अब देखो एक बजे उठे तो क्या हमें ये सारे काम कर पाए? नहीं। पर वापस ट्रैक पे आने के लिए क्या कर सकते हैं, जो एक बजे वाला टास्क होगा उधर से चालू कर सकते हैं ना काम, उधर से कंटिन्यू कर सकते हैं ना। वही चीज होती है यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या होता है बेटा, हेल्प्स इन कंट्रोलिंग, कंट्रोल करने के लिए हमें हेल्प करता है कि प्लान जो बनाया है और जो हमारे साथ हो रहा है वो दोनों चीज क्या होनी चाहिए बेटा, दोनों चीज एकदम स्ट्रीमलाइन चलनी चाहिए। जैसा हमने प्लान किया था वैसा ही काम हो। प्लानिंग ऐसी और डायरेक्शन ऐसा जा रहा है कंट्रोल का, तो ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा, उससे हमें नुकसान हो सकता है। तो जैसा प्लान करें वैसा ही करने का है, ठीक है। तो कंट्रोल करने में हेल्प करता है क्योंकि हमने सारी चीजें पहले ही डिसाइड कर रखी करना क्या है, ठीक है। चलिए next point, it focuses attention on objectives of the goal. बेटा कंपनी का ऑब्जेक्टिव अगर पैसा कमाना है, प्रॉफिट कमाना है, प्रॉफिट कितना कमाना है बेटा, 500 करोड़। अगर 500 करोड़ अगर आपको कमाना है प्रॉफिट, तो बेटा इसके हिसाब से प्लान होगा, इसके हिसाब से प्लान होगा कि एक काम करो अपन जो है कॉस्ट जो अपने को पड़ती है, कॉस्ट जो अपने पड़ती है मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट और अपनी सारी कॉस्ट मिला के जो पड़ती है बेटा वो पड़ती है अराउंड अपने को 300 करोड़, 300 करोड़। और अपन इसको बेचेंगे कितने पे, अपन इसको बेचेंगे बेटा, और अपने सारे खर्चे हो जाते हैं 200 करोड़ के आसपास। उसके साथ मतलब डिस्ट्रीब्यूशन चैनल वैनल जो भी आपको सामान की सप्लाई करना है, एडवर्टीजमेंट करनी है, वो सब करनी है, तो सब करके भी अपना 200 करोड़ का खर्चा मान लो, है ना, एक्सपेंस हो जाता है। तो 500 करोड़ तो यही हो गए, है ना, एक्सपेंस हो जाता है। फिर हम सेल करते हैं और सेल करके कितना कमाया हमने, हजार करोड़ कमाने हमें सेल करके, हजार करोड़ कमाने। तो हम हजार करोड़ में से ये 500 करोड़ माइनस कर दें तो बचा कितना प्रॉफिट, 500 करोड़। तो हमने क्या किया बेटा बताओ, हमारा स्टार्टिंग में वो क्या था, मोटिव क्या था, कितना कमाना है हमें, कितना कमाना है, 500 करोड़ प्रॉफिट। लो ये यहां पे हो गया। तो ये किसको नजर में रख के बनाया गया, ये पूरा प्लान किसको नजर में रख के बनाया गया कि जो हमारा टारगेट है उस टारगेट को हमें अचीव करना है, इसी को नजर में रख के हमने पूरा प्लान बनाया। समझ आया? ये हमारा अटेंशन पॉइंट है। और लास्ट पॉइंट हमारा आ जाता है बेटा आज की क्लास का भी, जो कि है इंप्रूव्स एफिशिएंसी एंड एक्टिविटीज, जैसे कि इफेक्टिविटी।
है ना, इफेक्टिव है और एफिशिएंट है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि हम एक ऐसे भंडारे में काम कर रहे थे, एक इंसान को रोटी बनानी नहीं आती तो कटोरा लेके वो ऐसे बड़ी सी शीट बनाता है आटे की और उस पे से कटोरे से गोल गोल मार के और क्या करता है बेटा, गोल गोल मार के वो करने लग जाता है। वो बोलता है कि भैया एक काम करूंगा मैं, मेरे को रोटी बनानी नहीं आती, एक काम करता हूं लेकिन ऐसी बड़ी सी शीट बना लूंगा और बड़ी सी शीट बना के मैं ऐसे गोल गोल कटोरी से उसके अंदर रोटी बना के निकाल दूंगा। सब लोग बोलते हैं नहीं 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 पागल है क्या, ये जो बचा हुआ हिस्सा है इसका क्या करेगा फिर, मतलब डस्टबिन में डाल देंगे, उसका क्या करना है। फिर क्या किया लोगों ने सजेस्ट किया एक काम कर, जो बचा बचेगा ना हिस्सा इसको वापस इसकी एक शीट बनाना और उससे फिर और सारी निकालना, तब तक जब तक एक लास्ट आपकी रोटी ना बन जाए और इसके बाद वेस्ट कुछ ना हो। तो क्या समझ आया कि एफिशिएंसी हो गई। एफिशिएंसी मतलब no wastage, no wastage and in less cost. Come cost में विदाउट एनी वेस्ट हमने एक प्रोडक्ट यहां पे तैयार कर दिया। और इफेक्टिवनेस का मतलब क्या, सब चीजें हमने करी, पर कैसे करी बेटा, टाइम के अंदर। उसको बोला था कि पांच बजे तक ये सारा काम कर लेना, तो वो चार बज के पचपन मिनट में ही उसने पूरा ये काम कर लिया। चार बज के पचपन मिनट मतलब पांच बजने से पांच मिनट पहले ही पूरा खत्म कर लिया। मतलब ये प्लानिंग पार्ट से हुआ। उसने हिसाब लगा लिया कि एक, एक जो है एक घंटे में मैं दस रोटी बनाऊंगा, नहीं एक घंटे में मैं सौ रोटी बनाऊंगा, ठीक है। तो हिसाब ने हिसाब लगा के और उसने क्या किया, चार पचपन तक उसने अपने सारे टास्क डिसाइड कर लिए और सारे टास्क पूरे कर लिए। समझ आया? तो प्लानिंग से एफिशिएंसी और इफेक्टिवनेस दोनों ही दोनों इंप्रूव होती है। क्लियर बात सबको, हाँ या ना? कोई दिक्कत कोई परेशानी? समझ आया प्लानिंग पार्ट क्यों हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट है? यही हमारा एस्पेक्ट काफी काम आता है क्लास के अंदर। तो I hope you like the video guys. Sanidhya sir जो कि मैं हूं, उसकी बहुत सारी वीडियोस देखने के लिए आप Magnet Brains चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और आप मुझ-, मेरे साथ साथ और भ-, हमारे बढ़िया बढ़िया टीचर्स की from K G one to twelfth उनकी भी वीडियोस देख सकते हैं, from C B S E, spoken English, C U E T, N T S C, Olympiad, C B S E Hindi medium, U P, M P, Bihar board, सारे बोर्ड्स की आपको भी यहाँ पे वीडियोस मिल जाएंगी, all for free. iPads, mobile phone, laptop, आप चाहें तो कहीं से भी इसको देख सकते हैं। और जिन बुक्स और नोटबुक से हम पढ़ाते हैं बेटा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आप चाहें तो हमें इन सारे प्लेटफॉर्म्स पे भी फॉलो कर सकते हैं। I hope you like the video. Thank you so much.